नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूँ सुरेश मानचंदा और आप देख रहे हैं इस समय पर गेहूँ पर विशेष। जी हाँ, बीते दो दिनों से गेहूँ और गेहूँ का बाजार यहाँ दोनों में ही खलबली मची हुई है। गेहूँ को लेकर के एक निजी अखबार में छपी खबर और उसको खबर को टैग करते हुए विपक्षी दल के नेता और उसके बाद गेहूँ के बाजार के अंदर खलबली। जी, मैं बात कर रहा हूँ 12 जून की। 12 जून को एक निजी अखबार के अंदर गेहूँ को लेकर के एक खबर छपती है। गेहूँ को लेकर के खबर यह छपती है कि देश के अंदर में बफर स्टॉक गेहूँ का वो करीब करीब 16 साल के न्यूनतम स्तर पर चला गया है, यानी कि सरकार के गोदामों के अंदर में गेहूँ 16 साल के निचले स्तरों पर चला गया है और इससे देश के अंदर में गेहूँ की पूर्ति नहीं की जा पाएगी और विदेशों से गेहूँ को आयात करना पड़ेगा। इस खबर ने विपक्षी दल को एक मौका दे दिया और विपक्षी दल के अध्यक्ष यानी कि मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने उसी समय पर एक्स पर एक लाइन लिखी, मोदी नहीं महँगाई पार्ट थ्री। अब इसके बाद साथ में टैग कर दिया उस खबर को, उस खबर की कटिंग को। उसके बाद गेहूँ के बाजार के अंदर में आग लगी। यहाँ तक कि देश के ही नहीं विदेशी बाजारों के अंदर भी गेहूँ की कीमतों के अंदर एक उछाल देखने को मिला। गेहूँ की कीमतों में तीन फीसद तक का उछाल विदेशी बाजार के अंदर दिखाई दिया। बीते अगर एक सप्ताह की बात करें तो हालाँकि विदेशी बाजारों के अंदर करीब करीब सात फीसद तक की तेजी आ चुकी है और ऐसा माना जा रहा है कि अगले पंद्रह दिनों के अंदर करीब दस फीसद तक की तेजी और देखने को मिल सकती है। यानी कि मार्केट टाइम्स टीवी ने जो आपको खबर मार्च के अंदर में दिखलाई थी, जिस समय पर गेहूँ की अराइवल अभी जस्ट शुरू ही हुई थी मार्च और अप्रैल के शुरुआती दौर के अंदर में, तब मार्केट टाइम्स टीवी ने आपसे कहा था कि देश के अंदर गेहूँ की कीमतों में तीन हजार रुपए और इसके ऊपर के स्तर इस बार देखने को मिल सकते हैं। हालाँकि गेहूँ को लेकर के बाजार के अंदर काफी हलचल भी देखने को मिली, लेकिन सरकार के गेहूँ के निर्यात पर रोक के चलते यहां और साथ ही साथ इलेक्शंस के चलते यहाँ पर एक डर की स्थिति जरूर पैदा हुई थी कि गेहूँ की कीमतें स्थिर बनी रहीं, उसमें बहुत ज्यादा तेजी देखने को नहीं मिली क्योंकि इलेक्शन का दौर था। अब चूँकि इलेक्शन खत्म हो गए हैं, उसका इंपैक्ट यहाँ पर घरेलू बाजार के अंदर भी दिखाई देने लगा है और गेहूँ की कीमतों में घरेलू बाजार के अंदर भी तेजी देखने को मिली। एक बार इस मुद्दे को हम दरअसल देख लेते हैं कि ये आखिर मुद्दा क्या है कि 2008 के बाद ऐसा क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो एक रिपोर्ट छपी एक अखबार के अंदर कि 16 साल के न्यूनतम स्तर के ऊपर पे भारत के अंदर गेहूँ का स्टॉक जिसकी वजह से गेहूँ बाजार के अंदर खलबली मची। स्टॉकिस्ट यहाँ पर एक्टिव हुआ। हालाँकि किसान अपना गेहूँ निकाल चुके हैं, एफसीआई को बेच चुके हैं, मंडियों के अंदर बेच चुके हैं, तो अभी तो उनके पास में वो नील है, लेकिन ये गेहूँ गया कहाँ? जबकि गेहूँ का जो उत्पादन है करीब करीब 12 करोड़ टन का उत्पादन है। अब ये 12 करोड़ टन के आसपास का गेहूँ कहाँ चला गया, इसको समझने की कोशिश करते हैं। गेहूँ पर सरकार और विपक्ष दरअसल आमने सामने हो चुके हैं, इसमें कहीं कोई दोहराए नहीं है, क्योंकि सरकार को मल्लिकार्जुन खड़गे साहब के इस ट्वीट के बाद, इस एक्स पर दिए बयान के बाद, स्टेटमेंट के बाद में सामने आना पड़ा। और यहाँ पर आज जो सरकार ने अपना बयान जारी किया है अखबारों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, कि देश के अंदर स्टॉक पूर्ण रूप से अवेलेबल है, कहीं कोई किल्लत नहीं है। ये सरकार की तरफ से मल्लिकार्जुन खड़गे साहब के स्टेटमेंट के बाद में ये बयान जो है वो सरकार ने दिया है। सरकार ने क्या कहा है वो भी आपको बता देते हैं कि सरकार हर तीन महीने में, यानी कि तिमाही स्तर के ऊपर पे स्टॉक्स की समीक्षा करती है, बाजार की समीक्षा करती है और उसके बाद निर्णय लेती है, यानी कि हर तीन महीने में निर्णय बदल लिए जाते हैं। सरकार के जनवरी 2024 के निर्णय के मुताबिक इस समय पर जो सर, सरकारी गोडाउन्स के अंदर में जो स्टॉक अवेलेबल होना चाहिए वो एक दशमलव तीन आठ करोड़ टन के आसपास का स्टॉक होना चाहिए, जबकि एक दशमलव छह तीन करोड़ टन के आसपास का स्टॉक है। इसलिए गेहूँ की कहीं कोई किल्लत नहीं है अभी फिलहाल। वहीं दूसरी तरफ सरकार ने यह भी साफ किया है कि जो निर्यात को लेकर के नियम बने हुए हैं, जो निर्यात को लेकर के सरकार ने ड्यूटी लगाई हुई है और आयात को लेकर के जो ड्यूटी लगाई हुई है, वो अभी उसमें कहीं किसी तरह का कोई बदलाव नहीं है, ना ही उसका कोई प्रस्ताव है। दूसरी बात सरकार ने यह कही है, 11 जून तक सरकार दो दशमलव छह छह करोड़ टन गेहूँ की खरीद कर चुकी है। अब बात यहाँ पर यह निकल करके आती है कि अगर गेहूँ की किल्लत यहाँ पर पैदा होती है, दो तरीके से गेहूँ की किल्लत पैदा हो सकती है। एक, अगर सरकार यहाँ पर निर्यात की इजाज़त दे देती है तो, तो गेहूँ की कीमतों के अंदर में इजाफा देखने को मिलेगा निश्चित तौर के ऊपर। और दूसरा, जो सरकार की गेहूँ डिस्ट्रीब्यूशन की और अनडिस्ट्रीब्यूशन की जो स्कीम्स हैं उसके मुताबिक अगर गेहूँ की डिस्ट्रीब्यूशन होती है और यहाँ पर स्टॉक पाइपलाइन अगर सरकार की खाली हो जाती हैं तो बाजार के अंदर में गेहूँ की किल्लत पैदा हो सकती है, उससे गेहूँ और आटे की कीमतों में इजाफा देखने को मिल सकता है। अभी जो मार्केट टाइम्स टीवी के जो आंकड़े बताते हैं उसके मुताबिक निश्चित तौर के ऊपर पे गेहूँ की कीमतों के अंदर एक इजाफा जरूर देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर अब चूँकि विपक्ष ने यह मुद्दा अपने हाथ में लिया है तो सरकार भी यहाँ पर कहीं ना कहीं चौतरफा उन कारोबारियों को घेरने की कोशिश करेगी जिन्होंने अभी हाल फिलहाल के अंदर में गेहूं का स्टॉक किया है, यानी कि ये जो नई फसल अप्रैल के अंदर आई थी उस अप्रैल की फसल को कहीं स्टॉक किया है, तो वो उन स्टॉकिस्ट के ऊपर पे सरकार का डंडा चल सकता है। गेहूं को लेकर के मार्केट टाइम्स टीवी की जो रिपोर्ट है वो ये कहती है कि जो अभी के जो हालात हैं उसको देखते हुए गेहूं की कीमतों के अंदर में इजाफा संभव है और गेहूं की कीमतें हो सकता है कि एक बार पुनः 2020 और 21 की तरह 3000 रुपए के स्तर को पार कर जाएं। मार्केट टाइम्स टीवी के पास जो इस समय पर आंकड़े हैं वो आंकड़े भी इस बात की तस्दीक करते हैं कि गेहूं की कीमतों के अंदर में अभी जो फिलहाल तेजी देखने को मिल रही है वो जारी रह सकती है और अगले 10 से 15 दिनों के अंदर में गेहूं एक नए उच्चतम स्तरों की तरफ बढ़ सकता है। इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही, लेकिन आप कहीं मत जाइए, आप देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी।